जैसा कि आपको कल सुबह ही बताया गया था कि 12,460 शिक्षक भर्ती को लेकर आज माननीय सुप्रीम कोर्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण और अहम सुनवाई लगी हुई है। महत्वपूर्ण और अहम इसलिए क्योंकि ये जो सुनवाई थी अर्चना राय एंड अदर वाली, ठीक है, ये जो याचिका 2023 दिसंबर में फाइल की गई थी, ये इसको महत्वपूर्ण कर रही थी क्योंकि इसमें जो मांग थी वो भर्ती में स्टे की मांग की गई थी, ठीक है। पहले जो उमेश चंद वाली याचिका चल रही थी उसमें ऐसा कुछ नहीं था, स्टे की मांग नहीं थी। पिछले कई सालों से उस पर सुनवाई हो भी रही थी, आपने देखा कि उसमें कोई भी चीज़ें निकल कर नहीं आई, केवल मामले को सुना जा रहा था। लेकिन ये जो नई याचिका पड़ी इक्यावन के कुछ लोगों के माध्यम से, जिसकी मांग ही यही थी कि भर्ती पर स्टे किया जाए। पहली सुनवाई में कुछ खास देखने को नहीं मिला, लेकिन आज की सुनवाई में को स्टेटस जैसी रिपोर्ट निकल कर आई है, यानी कि जो प्रक्रिया है उसे पूरी तरह से जहां पर है वहीं पर रोकने की बात माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कही है। हम आपको बता दें क्या संबंध आदेश है, सब कुछ बताएंगे। सबसे पहले आपको ये बता दें कि देर शाम तक जब ऑर्डर अपलोड हो जाएगा तब ज़्यादा स्थिति स्पष्ट होगी, लेकिन अभी तक की जो जानकारी है उसके अनुसार ये है कि जिनको नियुक्ति पत्र वितरित हो गए हैं अब उनको ही नियुक्ति पत्र वितरित रहेंगे, ठीक है। जिनको नियुक्ति पत्र नहीं मिल पाए हैं उनको अब नियुक्ति पत्र नहीं मिलेंगे, ठीक है। जिनका विद्यालय आवंटन नहीं हुआ है, जो कि किसी का नहीं हुआ है, तो विद्यालय आवंटन भी किसी को नहीं होगा। यानी कि जो प्रक्रिया जहां तक हो चुकी है वहीं पर उस प्रक्रिया को रोकने का आदेश किया गया। 2018 में जिनको नियुक्ति मिल चुकी है उनके साथ कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिला है। अगली डेट की बात करें तो लगभग तीन हफ्ते बाद की डेट देखने को मिल रही है, यानी कि जनवरी के आसपास ही डेट लगेगी लास्ट में। तो ये कुछ अभी सूचना देखने को मिल रही है, ठीक है। स्टे जैसा ही इसे आप समझें, देखा जाए तो एक तरह से भर्ती पर स्टे ही हुआ है, क्योंकि जो जहां पर है वैसे रोकने का आदेश हुआ है। अब देखिए इसमें क्या होता है, अभी कोर्ट का ऑर्डर आने दीजिए, कोर्ट का ऑर्डर आने के बाद हम और ज़्यादा स्थिति स्पष्ट करेंगे। तब तक के लिए आप वेट करिए। फिलहाल एक बार भर्ती कह सकते हैं कि पुनः पूरी तरह से फंस चुकी है।